मैं आपके बीच मुखाना चाहता हूँ कि थोड़ी सी दिल्ली में बैठे हुए हम लोगों को गलत फेहमी सी रहती है कि किसानों को बहुत कुछ दिया जागा है कि सारा किसान आगर के पूरे देश को लूट रहा है सारी समसिडी दी जा रही है और पड़ा जो है घटिया किसाना इस देश का कि कंबख्त आ जाता है हर बार 34 महीने के लाओ ये देदो और वो कर्दमाफी कर दो ये अशोग गुलाटी जी का एक छपा था ओई सीडी की एक र लिया और किसानों से हमने क्या लिया नेट प्रभाव भारत में यह कि सत्रा सालों में 45 लाग करोड रुपया दुबारा बता देता हूं बीच में खास गये थे कौने तरफ कोची नियवास 45 लाग करोड रुपया हमने किसानों का छीना है ये चौद्री कुषपेंट नहीं लिए रहा है 36 देशों की संस्था OECD की रिपोर्ट है उसमें लिखा गया है यहीं सबसीडी दी दो रुपे की और मेरी प्यास भाहर बहेंगी भी दर यह सो रुपे की उसमें एक्सपोर्ट में आपने रेस्टिक्शन लाग दिया मेरे से 10 रुपे चीन ली दो रुपे दि जब गिंती की गई तो हमारे देश के किसानों से हुने पौने तीन लाग करोड रुपया प्रतिवर्श छीना है तो यह दिल्ली में बैठे हुए जितने भी इंटरेक्श्वल्स हैं वह गरत फेमी निकाल दे किसान को हम कुछ देते हैं यह गरत है किसान से हम उल्टे लेते इसी रिपोर्ट में यह का गया कि OECD कंट्रीज इछले साल 2016 में चाइना ने 232 बिलियन डॉलर की मदद अपने किसान को नेट की जो 17 लाग करोड रुपया बैठता है और OECD कंट्रीज ने भी लगवग इतनी ही 235 बिलियन डॉलर जो लगवग 177 लाग करोड रुपया बै यानि हम किसान से लेते हैं और ढोल पूरे विश्व में बजाते हैं पूरे देश में बजाते हैं कि किसान को हम देते हैं हमने यह सब्सीडीज देदी वो सब्सीडीज अगर आप सब्सीडीज क्या दी और क्या उससे लिया हिजाब लाएंगे तो यह माइनस 25 बिलियन डॉ आप लोग जो गवर्मेंट मंकी है, we want the government monkey of our backs, हम कहां बेचे हैं, किसको बेचे हैं, कितना बेचे हैं, किस रेट पर बेचे हैं, यह हमारे उपर छोड़ो ना, हमसे कौन खरीदे, कौन ना खरीदे, हम बाहर बेचे हैं, आपको बेचे हैं, अब आप बेखिए आपको दोर प पीछे एक ही नीती है, कि आपको इंफलेशन टार्गेटिंग करनी है, इंफलेशन में आपको 46% वेटेज खाद्यपदार्त का है, उसके लिए आपको किसान सबसे अच्छा दिए जाता है, आज जब अखमार में ने उठाया, तो उसमें क्योंकि बुद्वार है, तो बिग सबस्ता है, जो आदमी है, शेर में बैठा हुआ खा रहा है, उसे भी सस्ता नहीं मिल रहा, लेकिन यहीं चीज हमसे 2 रुपे किलो और 1 रुपे किलो और हमने फैक्रे में मजबूर हुए थे 2 महीने पहले, आपको सब रिंपोर्ट पता है खान साब, तो यह बीच का जो तं प्रणुन में जो एक करोड़, डेड़ करोड़, दो करोड़ बिचोली हैं, उनको कोई सरकार काबू में नहीं कर पारेगा, उसको आगा आप अगर आप काबू में कर ले तो मेरा 10 रुपे किलो प्यास जाएगा, आपको पंद्रोट पिल जाएगा, लेकिन उसको काबू कर प्रणुआ और प्रणुद्र इसके मिशें मार्टिकल की, इसमें मेरा इस जाएगा है, यह आप हमें डारेक्ट बेनिफिट दे दीजिए, हमसे बाकी सारा आपना समान जो भी है, हमारे पर रेस्टिक्शन अटाइए, और सारी सबसेड़ी हरकागर के हमें डारेक्ट बेनि जो इसमें करते हैं घ्रावी देंगे, एक्सपोर्ट चाहोगे एक्सपोर्ट कर लेना, रखना चाहोगे, रखना चाहोगे, खिलाना चाहोगे खिला देना, लेकिन यह वैस्टिक्शन में जब तक कुछी रहेगी तक कोई सम्भावना नहीं है, आप बैठे हुए, ट्रेक् सब्सक्राइब तो यह सब्सक्राइब किसानों के उपर इस बात का बोज क्यों डाला जा रहा है क्योंकि किसान को यह नहीं बता कि बोजन का को रिप्लेस्ट में यह वो इस वी तरीके से खरीदा जाए अगर उसका रेट बढ़ दे ही आपनी दोगे मुझे तभी चीवन में बढ़ावा मिलने वाला नहीं है कि मेरा समान मेरे घर के बार मिकला दो रुपे और एक रुपे कि लोग पिचासी करोड आदमियों को दे दिया कैसे बिखेगा कैसे मेरा रेट बढ़ेगा जीवन में बढ़ी नहीं सकता हमें पचास करोड एकड जो है यहां पर जमीन है दस जार रुपे के जाप पांच लाग करोड वे बनता है हमारे खातों सीधा बेज दीजिए और तहीं कुछ करिए आप हम प्रड्यूस भी करेंगे सब को खिला भी देंगे लेकिन ये तरीक तरीके से जो हमें भूटने का क प्रड़ कर दो